जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं asardar totke. आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं भूत प्रेतों के विषय में। भूत प्रेतों से चाहिए छुटकारा तो अपनाइए घरेलू तरीके। इन्हें जानने के लिए कृपया हमारी वीडियो को देखते रहिए। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे YouTube channel asardar totke को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिनसे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। अब मैं बात करूंगा भूत प्रेतों से छुटकारा चाहिए तो अपनाएं ये घरेलू तरीके। आपको कभी ऐसा महसूस हुआ है कि सुनसान रास्ते पर कोई पुकारता हो लेकिन कोई दिखाई नहीं देता? यह प्रेत आत्मा होने का प्रतीक है। भूत प्रेत के इलाज का तरीका भी आम उपचार से अलग होता है। इसमें विज्ञान और चिकित्सीय उपचार का कोई असर व्यक्ति पर नहीं होता, इसलिए किसी विशेषज्ञ से ही इलाज कराना चाहिए। कुछ छोटे-छोटे घरेलू उपाय से भी आप भूत भगा सकते हैं। आइए जानते हैं उन उपायों के बारे में, उन छोटे-छोटे उपायों के बारे में। पहला, घर में सुबह शाम लोबान और गूगल का धुआं करें। दूसरा, पांच प्रकार की मिठाई या पांच प्रकार के फल रोगी की स्थिति के अनुसार एक, तीन, पाँच, सात या ग्यारह बार उतारकर चौराहे पर रखें। तीसरा, घर में गौमूत्र का छिड़काव करें। फोर्थ, भूत भगाने के नाम पर पशु पक्षियों की बलि जैसे मूर्खतापूर्ण, मूर्खतापूर्ण कृत्य कतई न करें, क्योंकि इनको करने से, उनकी बलि देने से कभी भी किसी का भला नहीं होता। जीव हत्या से भूत प्रेत नहीं भागते हैं। केवड़ा, केसर, चंदन, चमेली, खस आदि सुगंधित द्रव्यों का प्रयोग करें, इससे भी आत्मा प्रसन्न होकर चली जाती है। शाम के समय चार बत्ती का दीपक जलाएं और प्रेत आत्मा से निवेदन करें कि हमसे अथवा पीड़ित व्यक्ति से कोई भूल हो गई हो तो उसे क्षमा करें एवं आप इसका शरीर छोड़कर चले जाएं। ऐसा करने से भी प्रेत आत्मा से मुक्ति मिल जाती है। तो दोस्तों, ये थे कुछ उपाय भूत प्रेत बाधा से छुटकारा पाने के विषय में। भूत प्रेतों से चाहिए छुटकारा तो अपनाइए घरेलू तरीके। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल asardar totke को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिनसे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।